दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग Realme 3 mobile में ब्लॉक किया हुआ नंबर का कॉल और मैसेज कैसे देख सकते हैं। अगर आप लोग Realme 3 mobile में किसी का नंबर ब्लॉक कर दिए हैं और उसका कॉल और मैसेज बार बार आ रहा है दोस्तों, तो आप लोग उसका कॉल और मैसेज कैसे देख सकते हैं और कैसे मैसेज को पढ़ सकते हैं, सारा कुछ मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है मैंने एक नंबर ब्लॉक करके रखा हुआ है और यहाँ पे जो है मैंने उस नंबर से कॉल भी किया है, तो इस टाइप का नोटिफिकेशन आप लोगों को देखने को मिलता होगा, ठीक है। तो ये वाला नोटिफिकेशन नहीं भी आ रहा है तो आप लोग ब्लॉक किया हुआ नंबर को कैसे देख सकते हैं कि कब कब कॉल आ रहा है आप लोगों के मोबाइल में और आप लोग ब्लॉक किया हुआ नंबर से मैसेज आ रहा है तो आप लोग मैसेज को कैसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये सिर्फ जो है Realme 3 mobile के लिए है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, ताकि आप लोगों को हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को अपने मोबाइल के डायलर में चले जाना है, ठीक है। अपने मोबाइल के डायलर में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ ऊपर टू लाइन में क्लिक कर देना है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं दो डॉट दिया हुआ है, तो आप लोगों को डॉट में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ब्लॉक एंड फिल्टर इसमें क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप लोग इसमें क्लिक करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक साइड में कॉल्स लिखा हुआ है और एक साइड में जो है मैसेज लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर ब्लॉक किया हुआ नंबर से कॉल आएगा तो यहाँ पे कॉल में शो होगा और मैसेज आएगा तो मैसेज में शो होगा, ठीक है। इसी तरह से आप लोग Realme 3 mobile में ब्लॉक किया हुआ नंबर का कॉल और मैसेज को आप लोग देख सकते हैं और मैसेज को पढ़ सकते हैं।